दोस्तों ये है Poco M two Pro three year पुराना एक फ़ोन। हाल ही में इस डिवाइस पर miui fourteen के साथ एंड्रॉइड ट्वेल्व का अपडेट आया है। मैं सेवन डेज इस अपडेट के साथ इस फोन को यूज़ किया, उसका बाद में एक फुल रिव्यू आपके साथ शेयर करने वाला हूं। क्या मदरबोर्ड डेड होगा, क्या फोन का कैमरा डेड होगा, सब कुछ इन डिटेल इस वीडियो के साथ मैं शेयर करूंगा। वीडियो को लाइक देके अंत तक देखिए। दोस्तों दोस्तों देखिए miui fourteen का अपडेट आया है fourteen point zero point three point zero O T A पर आपको इधर साइज देखने के लिए मिलेगा five hundred two M B का। देखिए एंड्रॉइड इधर ट्वेल्व का अपडेट ही है, थर्टीन का कोई भी अपडेट आपको इस डिवाइस पर देखने के लिए नहीं मिलेगा। जो देखने के लिए मिल रहा है देखिए इधर आपको अप्रैल मंथ का लेटेस्ट सिक्योरिटी पैच लेवल देखने के लिए मिल जाएगा। देखिए एंड्रॉइड ट्वेल्व का ही अपडेट पहले था miui thirteen के साथ, और miui fourteen के साथ भी आपको एंड्रॉइड ट्वेल्व का ही अपडेट देखने के लिए मिल रहा है। मतलब सेम टू सेम आपको miui thirteen का जो जो फीचर्स था आपको ninety nine percent same features इधर देखने के लिए मिल जाएगा। जो चेंज हुआ है वो है सिक्योरिटी पैच लेवल का अपडेट मिल गया है एंड गूगल का जो प्ले प्रोटेक्ट का जो सिक्योरिटी है वो आप एक बार अपडेट कर लीजिए, आपको वो वाला भी अप्रैल मंथ का लेटेस्ट देखने के लिए मिल जाएगा। एंड सिस्टम एप्लीकेशन जो है उधर आपको अपडेट शो हो जाएगा, उधर से हर एक एप्लीकेशन को आप लोग अपडेट कर लीजिए, आपका फोन का जो सिस्टम एप्लीकेशन है बिल्कुल अप टू डेट हो जाएगा। एंड आपको स्मॉल अमाउंट का साइज देखने के लिए मिलेगा। इधर ऑप्टिमाइजेशन हुआ है, आपको थ्री जी बी तक आपको इधर स्पेस एक्स्ट्रा देखने के लिए मिल जाएगा। देखिए इधर साइड बार का फाइनली ऑप्शन आ गया है, पहले भी था बट साइड बार का ऑप्शन नहीं था। ये miui fourteen के साथ आपको इधर देखने के लिए मिल रहा है, बट वन टाइम आप एक ही एप्लीकेशन को साइड बार में एक्सेस कर पाओगे। देखिए मैंने यूट्यूब इधर ओपन किया और साइड बार का एक्सेस हमको लेफ्ट साइड पर देखने के लिए मिल रहा है, और कोई भी एप्लीकेशन हम ओपन करेंगे तो हमको वन टाइम एक ही एप्लीकेशन शो होगा। देखिए मैंने फ्लिपकार्ट को इधर ओपन किया और फ्लिपकार्ट ओपन करने के बाद आप फ्लिपकार्ट को यूज़ कर पाओगे, कोई भी फ़ोन स्लो नहीं होगा, लैग नहीं होगा, बट उतना भी फास्ट नहीं है। आपको मल्टीटास्किंग का एक्सपीरियंस बढ़िया सा देखने के लिए मिलेगा, जो बजट रेंज पर एक्चुअली होता है आपको उस तरह का ही एक्सपीरियंस मिलेगा। और इधर देखिए मैंने अमेजन को ओपन किया और फ्लिपकार्ट अपने आप शट डाउन हो गया है। बट miui fourteen के साथ एंड्रॉइड थर्टीन का अपडेट जिस फोन पर आया है उधर आप थ्री एप्लीकेशन को इंस्टेंट एक साथ आप यूज कर पाओगे, जो इस डिवाइस पर आपको देखने के लिए नहीं मिलेगा। तो miui thirteen का जो अपडेट आया था इस डिवाइस पर, तब मैंने आपको बोला था साउंड थोड़ा लो हो गया है, बट miui fourteen के साथ आपको इंप्रूवमेंट देखने के लिए नहीं मिल रहा है। देखिए साउंड आपको कैसा लग रहा है।
दोस्तों ये जो साउंड आप लोग सुने हो ये आउटडोर कंडीशन पर एक्चुअली आपको देखने के लिए मिलेगा, क्योंकि कोई भी माइक से मैंने रिकॉर्डिंग नहीं किया है, मैंने इनबिल्ट माइक से ही रिकॉर्डिंग किया हूँ और थोड़ा हमको लो लग रहा है। और आपको कैसा लग रहा है आप कमेंट सेक्शन पर कमेंट करके हमको बोलिए, क्योंकि पहला जैसा आपको साउंड का आउटपुट देखने के लिए नहीं मिल रहा है, थोड़ा लो ही हमको देखने के लिए मिल रहा है। अपडेट के साथ आपको लॉन्चर में कोई भी नया अपडेट देखने के लिए नहीं मिलेगा। मैंने मैनुअली अपडेट किया और उसके बाद मैं नया वर्जन यूज़ कर रहा हूँ, आप भी मैनुअल अपडेट कर लो, आपको नया वर्जन देखने के लिए मिल जाएगा। देखिए अपडेट के बाद थोड़ा मोड़ा स्मूथनेस हमको थोड़ा ज़्यादा देखने के लिए मिल रहा है, बट उतना भी बढ़िया आपको स्मूथनेस देखने के लिए नहीं मिलेगा, मतलब प्रीवियस वर्जन की तरह ही आपको एक्सपीरियंस इधर देखने के लिए मिलेगा। और app opening time, RAM management same to same है। एंड जो कैमरा है, वीडियोग्राफी है, उसका जो ऑप्टिमाइजेशन है miui thirteen की तरह ही आपको सेम टू सेम देखने के लिए मिलेगा। देखिए बैटरी बैकअप हमको थोड़ा कम लग रहा है, क्योंकि मैंने ऑलमोस्ट थ्री ईयर इस डिवाइस को यूज़ किया। आपको इधर screen on time on average आपको six hour to six point five hour देखने के लिए मिलेगा। मैक्सिमम सेवन our तक आपको screen on time zero percent to hundred percent आपको देखने के लिए मिल जाएगा। तो सब कमेंट करके बोलिए आपका डिवाइस पर आपको बैटरी बैकअप कैसा देखने के लिए मिल रहा है। हमको उतना बढ़िया बैटरी बैकअप इधर देखने के लिए नहीं मिल रहा है, बट इधर सी पी यू का जो थ्रॉटलिंग टेस्ट है सेम टू सेम आपको miui thirteen की तरह ही आपको परफॉर्मेंस देखने के लिए मिलेगा। बहुत बढ़िया अच्छा परफॉर्मेंस है, कोई भी थ्रॉटलिंग नहीं है, आपको निन्यानवे परसेंट आपको इधर परफॉर्मेंस देखने के लिए मिल जाएगा। डिवाइस पर miui fourteen का मैक्सिमम फीचर्स आपको देखने के लिए नहीं मिलेगा, क्योंकि एंड्रॉइड थर्टीन के साथ ये वाला अपडेट रोल आउट नहीं किया है। एंड्रॉइड ट्वेल्व के साथ आपको अपडेट देखने के लिए मिल रहा है और एंड्रॉइड थर्टीन में आपको miui fourteen का हंड्रेड परसेंट फीचर्स देखने के लिए मिल जाएगा। दोस्तों थोड़ा मोड़ा ऑप्टिमाइजेशन जरूर हुआ है, हमको उतना जो सीरियस बग होता है सीरियस बग कोई भी नज़र नहीं आया है और फ़ोन भी डेड नहीं होगा, मदरबोर्ड में भी कोई प्रॉब्लम नहीं होगा, कैमरा भी डेड नहीं होगा, मैं कॉन्फर्म बोल सकता हूँ, क्योंकि कोई भी कोई भी यूज़र का कोई भी इशू इस अपडेट के बाद नहीं हुआ है। आप सेफली अपडेट कर सकते हो। दोस्तों आपका एक्सपीरियंस कैसा है इस रोम के साथ, आप कमेंट सेक्शन पर कमेंट करके हमको बताइए। कोई भी प्रॉब्लम हो तो आप कमेंट सेक्शन पर कमेंट कर सकते हो, मैं आंसर प्रोवाइड कर दूंगा। और वीडियो को एक लाइक कर दीजिए और नेक्स्ट वीडियो के लिए वेट कीजिए।